नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करते हैं इन दो अक्षर वाले आदमी को कभी भी सच्चा प्यार नहीं मिल पाता है। वो दो अक्षर कौन सा है, हम उसी के बारे में आज बात करेंगे दोस्तों। और ये दोनों अक्षर वाले आदमी को अगर सच्चा प्यार नहीं मिल पाता है तो क्या कारण है सच्चा प्यार नहीं मिलने का, हम इसके भी बारे में बात करेंगे दोस्तों। श्री कृष्ण कहते हैं कि तुम किसी का कुछ भी मत बिगाड़ो, हम तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ने देंगे। ऐसा श्री कृष्ण हर वक्त संदेश देते थे। तो आज हम बात करेंगे प्यार के बारे में। तो प्यार जो है, सबसे पहला जो अक्षर है दोस्तों वो है टी अक्षर वाले आदमी। टी अक्षर वाले आदमी दौलत में बहुत अच्छे होते हैं, बहुत अच्छा पैसा भी कमाते हैं। अगर उनकी कुंडली की अगर हम अवहेलना करते हैं, अगर कुंडली को हम अगर देखते हैं तो आपको हम बता सकते हैं दावे के साथ कि 30 से 40% आदमी जिनका नाम टी अक्षर से होता है उनका शुक्र अच्छा होता है। मतलब कि ना उसे बहुत अच्छा कह सकते हैं और ना बहुत खराब कह सकते हैं। शुक्र अच्छा होता है, तब पर भी उन्हें सच्चा प्यार नहीं मिल पाता है। जब भी वो पहला प्यार जो उनको होता है वो नहीं होता है। अगर पहला प्यार जो है अगर उनके साथ में शादी हुआ तब पर भी उनका अफेयर्स होते रहता है बाहर। तो पहला अक्षर जो है वो है टी अक्षर, इनको सच्चा प्यार नहीं मिल पाता है। दूसरा जो है दोस्तों वो है आर। आर आर जो अक्षर है इनको भी सच्चा प्यार नहीं मिल पाता है दोस्तों। ऐसे जो जातक होते हैं ये दूसरे को मदद करने वाले होते हैं, हेल्पफुल होते हैं। ये अपने जिंदगी में बेशुमार दौलत भी कमाते हैं और सफल भी होते हैं इन्हें, और ये देखने में भी आकर्षक होते हैं। जब इनका रूप देखेंगे तो ये ज्यादातर आपको आकर्षक मिलेंगे दोस्तों। ऐसे भी जातक का को जो है सच्चा प्यार नहीं मिल पाता है। हाँ, ऐसे आदमी को चाहे वो लड़का हो तो दो तीन लड़की से भी प्यार हो सकता है, और अगर लड़की है तो उन्हें भी दो चार लड़के से प्यार हो सकता है, लेकिन पहला सच्चा प्यार नहीं मिल पाता है दोस्तों। हम ये नाम के हिसाब से हम आपको बताए हैं, लेकिन 100% एक्यूरेसी के लिए आपको कुंडली देखना नंबर मतलब कि डेट ऑफ बर्थ देखना numerology से हो या astrology से हो या Palmistry से हो, वो जरूरी है, अदरवाइज नहीं हो पाएगा। वीडियो को सब्सक्राइब कर लें अगर अच्छा लगा है। धन्यवाद। अगर आपके पास में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं। हम मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में, और कोई भी सवाल है तो आप नीचे में कमेंट में जरूर लिखें।